हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अनअकैडमी के let's crack NEET PG platform पे। आज मैं आपके सामने फिर से एक नया टॉपिक लेके आया हूँ। आज मैं आपको toxicology में जो है वीडियो बना रहा हूँ। मैं इसके ऊपर मैं कोशिश करूँगा toxicology को जितना डिटेल में अच्छे से समझा पाऊँ, ताकि सेकेंड ईयर से लेके जो neet pg preparation करे हर कोई उसका बेनिफिट उठा सके। तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले थोड़ा अपने बारे में, थोड़ा अनअकैडमी का बारे में बता देता हूँ। मेरा नाम है Dr. Ambuj Mittal और मैं West Bengal University of Health Science का एलुमनाई रह चुका हूँ और अपने पास आउट होने के बाद से मैं टीचिंग लाइन से जुड़ गया था और मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को उनकी मंजिल तक पहुँचाया है। तो जैसे मैंने आपको बताया, toxicology टॉपिक मैं लेके आया हूँ आपके सामने और इसको मैं डिटेल में कवर करूँगा ताकि सेकेंड ईयर से लेके जो neet pg का एग्जाम देंगे उन सबको इसमें बेनिफिट मिले। थोड़ा अनअकैडमी के बारे में बताया तो अनअकैडमी में भारत के टॉप एजुकेटर्स यहाँ पे आपकी लाइव क्लासेस लेते हैं। यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स के लिए अलग अलग एजुकेटर्स यहाँ पे आपको मिलेंगे और ये एजुकेटर्स अपने फील्ड में एकदम टॉप हैं। ये एजुकेटर्स आपकी स्पेशल क्लासेस भी लेते हैं। इन स्पेशल क्लासेस का बेनिफिट ये है कि आपको हमारे कोर्स के बारे में काफ़ी डिटेल में आपको पता चलेगा, लाइव क्लासेस के बारे में पता चलेगा, आपको कोई क्वारीज हैं वो आप क्लियर कर सकते हैं, वन टू वन इंटरेक्शन कर सकते हैं, आपके ऑन the spot आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे। अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे आपको मॉक टेस्ट की सुविधा मिलती है। इन मॉक टेस्ट के थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन का इवैल्यूएशन भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फ्लेक्सिबल शेड्यूल्स मिलते हैं। अगर मैं एग्जांपल के तौर पे मैं इंटर्न्स की बात करूँ तो उनके डेली अलग अलग ड्यूटी आवर्स रहते हैं, तो ऐसे में जब भी वो फ्री होते हैं, वो अपनी ड्यूटी आवर्स से फ्री होते हैं तो वो हमसे जुड़ सकते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज प्रेफरेंस मिलती है, जैसे इंग्लिश है, हिंदी है, मलयालम है, तमिल है और भी बहुत सारे लैंग्वेजेस में आप यहाँ अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए क्विजेस भी दे के रखे हैं, इन क्विजेस के थ्रू आप अपनी नॉलेज को टेस्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था, स्पेशल क्लासेस जो है लाइव होती हैं। यहाँ पे आप एजुकेटर साथ 1-to-1 interaction कर सकते हैं। अगर कोई भी डाउट होगा तो आपका ऑन the spot clear कर दिया जाएगा। यहाँ पे इंटरेक्टिव पोल्स होते हैं। लाइव क्लासेस में अगर एजुकेटर्स आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है तो आप अपने घर पे बैठे बैठे आप अपने स्मार्टफोन में ही ऑप्शन चूज करके आप जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा रिमोट एरिया में भी रहते हैं तो भी आपको घबराने की कोई बात नहीं है, आपको बस इंटरनेट कनेक्शन चाहिए और आप हमसे जुड़ेंगे। इसका मतलब ये हुआ लर्न एनी टाइम एनीवेयर। आपको बस करना ये है, आपको अपने स्मार्टफोन में अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको सब्सक्रिप्शन लेना है। सब्सक्रिप्शन के लिए भी यहाँ पे आपको डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाते हैं, 1 month, 3 month, 6 month, 12 month, 24 months.
अगर मैं इनके सब्सक्रिप्शन चार्जेस की अगर मैं बात करूं तो अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं LIVEDRAM, मेरा जो कोड है LIVEDRAM, अगर आप ये यूज़ करते हैं तो आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अगर मैं सब्सक्रिप्शन चार्जेस की बात करूं तो 1 मंथ के जो सब्सक्रिप्शन चार्जेस हैं वो हैं 4500 का मेरा कोड यूज़ करके। 3 मंथ्स की अगर मैं बात करूं तो इसके चार्जेस हैं 11,250 मेरा कोड यूज़ करके। 6 मंथ्स की अगर मैं बात करूं तो मेरा कोड यूज़ करके आपको पड़ेगा 18,000 का। 12 मंथ यानी एक साल की अगर बात करूं तो ये पड़ेगा 22,500। ऐसे अगर मैं 24 मंथ्स की बात करूं तो अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे LIVEDRAM, अगर आप मेरा ये कोड यूज़ करेंगे तो ये आपको पड़ेगा 27,000 रुपीज़ का। तो दोस्तों बहुत अच्छे चार्जेस है। अगर मैं 2 मंथ की अगर मैं बात करूं या 24 मंथ्स की अगर मैं बात करूं यानी 2 साल की अगर मैं बात करूं तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको 1 साल प्लस 1 मंथ का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसी के उसमें आपको 2 साल का प्राइस बैठेगा। तो दोस्तों एक बारी आप ये सब्सक्रिप्शन लेके जाओ, देखिए आपको 100% आपको बेनिफिट मिलेगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैं हमेशा कहते आया हूँ, जब भी आप स्टार्ट करें अपने अंदर हमेशा मोटिवेशन लेके आइए कि yes I can crack it, I can crack NEET PG। हमेशा अपने अंदर मोटिवेशन लेके आइए। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि मैं जो toxicology जो टॉपिक है मैं इसको एकदम डिटेल में लूँगा, एक एक पॉइंट को कवर करने की कोशिश करूंगा। जितनी IPCs हैं, जितने पॉइजन्स हैं बॉडी पे किस किस जगह में क्या क्या एक्ट कॉज करेंगे, वो क्या क्या साइड इफेक्ट दिखाते हैं, वो हर एक चीज़ मैं डिस्क्राइब करूंगा। तो चलिए पहला टॉपिक जो है toxicology का, ये इसका इंट्रोडक्टरी पार्ट लेता हूं मैं। तो स्टार्ट करने से पहले एक दो चीज़ बता दूं, toxicology का मतलब क्या होता है। Toxicology is defined as a branch of medical science which deal with poison in relation to their sources, property, action, the symptom which they produce, fatal dose, toxicity, diagnosis, treatment and autopsy features. अगर मैं बात करूं शॉर्ट में तो toxicology is a study of poison. तो toxicology is study of poison. ऐसे ही एक और टर्म आता है टॉक्सिकोनोलॉजी। टॉक्सिकोनोलॉजी मैं यहां लिख देता हूं टॉक्सिकोनोलॉजी। इसका मतलब होता है पॉइजन्स की स्टडी करना, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं जैसे स्नेक, स्कॉर्पियो, सैंडफ्लाई, तो ये जो इंसेक्ट्स होते हैं, जो लिविंग इंसेक्ट्स होते हैं, उनकी जो पॉइजन्स होते हैं उसके जो है टॉक्सिकोनोलॉजी बोला जाता है।
ड्रग्स की बात करते हैं। Drug is a substance or product that is used or in is intended to be used to modify or explore physiological system or pathological state of the benefit of the recipient. यानी कि जैसे अगर आप घर में बात करें तो आप जो प्रिस्क्राइब करते हैं पैरासीटामोल या फिर पेन 40, ये जितने भी ब्रांड नेम हैं, ठीक है, पेंटोप्राजोल, ये सारी ड्रग्स हैं, तो ये सब ड्रग्स के अंदर आता है। पॉइजन्स की अगर मैं बात करूँ, डेफिनेशन क्या है, any substance if taken in any account by any route produce harmful effect, that is 3D के नाम से हम इसको जानते हैं, डिजीज, डिफॉर्मिटी, डिजीज, डेथ। तो 3D के नाम से हम इसको जानते हैं। तो produce harmful effect over the body, then it will be called as poisons. तो चलिए दोस्तों, थोड़ा सा toxicology के बारे में थोड़ा सा और ज़्यादा जानते हैं। हम क्या क्या रूट होते हैं एडमिनिस्ट्रेशन के। लोकल क्या है, डर्मल हो सकता है, ऑक्यूलर हो सकता है, नेजल होता है, वेजाइनल होता है, रेक्टल होता है, यूरेथ्रल होता है। तो इन सब से भी टॉक्सिक प्रोडक्ट अंदर जा सकता है। सिस्टमिक की बात करूं तो ओरल होता है, सबलिंगुअल होता है, रेक्टल होता है, क्यूटेनियस होता है, इनहेलेशन होता है, नेजल होता है, पेरेंटल होता है। अगर मैं इनकी एलिमिनेशन की अगर मैं बात करूं तो कहाँ कहाँ से ये निकल सकता है बाहर, यूरिन के थ्रू निकल सकता है, फीसिस के थ्रू निकल सकता है, एक्सहेल्ड हेयर के थ्रू, एयर के थ्रू निकल सकता है, सलाइवा के थ्रू निकल सकता है, स्वेट के थ्रू निकल सकता है, मिल्क और बाइल, इन सब के थ्रू भी जो है टॉक्सिक प्रोडक्ट निकल सकता है। एक्शन ऑफ पॉइजन्स की अगर मैं बात करूं, अब पॉइजन में है तीन टाइप के एक्शन दिखा सकता है, लोकल एक्शन, सिस्टमिक एक्शन या फिर कंबाइंड एक्शन। तीन टाइप के एक्शन ये दिखा सकता है। लोकल एक्शन की बात करूं, a poison may act at the site of application. For example, application of concentrated sulphuric acid to face produce chemical burn. तो अगर मान लीजिए कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड अगर फेस पे पड़ता है तो ये फेस को जो है बर्न कर देता है, तो ये एक तरीके का जो है लोकल एक्शन का एग्जाम्पल हो गया। सिस्टमिक एक्शन की बात करूं, a poison may act over a given system when taken. For example, ingestion of aconite cause cardiac toxicity and death. यानी कि अगर कोई पर्सन एकोनाइट का इंजेक्शन करता है तो वो हार्ट के ऊपर इफेक्ट करके उस पर्सन की डेथ कर देगा। तो ये हो गया एक सिस्टमिक एक्शन का एक एग्जाम्पल। कंबाइंड एक्शन की बात करूं, some poison have local action and similarly they act as a systemic poison. यानी कि कार्बोलिक एसिड को अगर स्किन पर लिया जाए तो वो कोरोसिव की तरह एक्ट करेगा, लेकिन अगर इंजेक्शन की तरह अगर कोई इसको इंजेस्ट कर लेता है, कोई ले लेता है, तो वो सिस्टमिक पॉइजन की तरह भी एक्ट कर सकता है। तो कार्बोलिक एसिड जो है दोनों की तरह एक्ट करता है। तो अगर मैं बात करूं factors affecting the poison, action of poison, क्या क्या चीजें हैं जो इफेक्ट कर सकता है, तो रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, अगर मान लिया अलग अलग रूट से लेता है तो उससे भी इफेक्ट करता है। Age, idiosyncrasy, dose, concentration of poison, chemical state of poison, physical state of poison, area of application और टॉलरेंस, इन सब के ऊपर जो है पॉइजन का एक्शन डिपेंड करता है। ये मैं एक एक करके मैं ले लूंगा कि ये सारी चीज़ें कैसे कैसे इफेक्ट करती हैं। चलिए अभी थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। हम रेटिंग कैसे करते हैं, टॉक्सिसिटी रेटिंग ऑफ पॉइजन। इसका मतलब ये है कि कौन सा पॉइजन कितना ज़्यादा टॉक्सिक है। जैसे हम कहते हैं कि बहुत कम मात्रा में अगर कोई लेता है तो उसके अंदर ज़्यादा इफेक्ट आता है बॉडी के अंदर, अगर कोई ज़्यादा लार्ज डोज में लेता है वो तब आता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम रेटिंग कैसे करेंगे। The toxicity rating has been evolved to appraise the nature of the poison to the patient treating the patient. The higher the toxicity rating for a given poison, the greater would be its potency. The toxicity rating is based on the mortality and is applicable for acute exposure of a single substance. यानी कि अगर मान लीजिए किसी का fatal dose less than 5 mg per kg है तो उसकी रेटिंग 6 है, यानी कि बहुत ज़्यादा टॉक्सिक वो माना जाएगा। अगर किसी का फेटल डोज 5 से 50 mg पर kg है तो उसकी रेटिंग 5 मानी जाएगी, तो इसका मतलब वो है कि एक्सट्रीमली टॉक्सिक वो पॉइजन माना जाएगा। ऐसे अगर 51 से 500 mg पर kg की किसी की फेटल डोज है तो उसकी रेटिंग 4 मानी जाएगी और वो वेरी टॉक्सिक कैटेगरी के अंदर आएगा। अगर 501 mg पर kg से लेकर 5 ग्राम पर kg तक का अगर किसी का फेटल डोज है तो उसकी रेटिंग 3 मानी जाएगी और उसका वो मॉडरेटली टॉक्सिक की कैटेगरी के अंदर आएगा। अगर 5.1 ग्राम पर kg से लेकर अगर 15 ग्राम पर kg के बीच में अगर किसी का फेटल डोज है तो उसकी रेटिंग 2 मानी जाएगी और वो स्लाइटली टॉक्सिक माना जाएगा। अगर किसी की फेटल डोज 15 ग्राम पर kg से ज़्यादा है तो वो प्रैक्टिकली नॉन टॉक्सिक सब्सटेंस माना जाता है। तो दोस्तों ये होगी रेटिंग, यानी कि अगर किसी पॉइजन्स का रेटिंग 1 है तो काफ़ी कम टॉक्सिक है, यानी कि वो नॉन टॉक्सिक के बराबर ही आप मान सकते हैं। और किसी की रेटिंग 6 है तो इसका मतलब ये है कि वो बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम यानी कि सुपर टॉक्सिक वो माना जाएगा। क्लासिफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो based on nature of poison हम इसको कैसे डिवाइड करते हैं, ये भी क्लासिफिकेशन भी 3-4 पार्ट में डिवाइडेड है। तो पहला पार्ट जो है based on nature of poison, इसके अंदर भी तीन पार्ट हैं, तीन चार पार्ट हैं। पहला है कोरोसिव, इसके अंदर आता है स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग एल्कलीज या फिर मेटल। स्ट्रॉन्ग एसिड की अगर मैं बात करूं, जो जैसे तेजाब वगैरह आप समझते हैं कि जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग एसिड होता है वो, तो मिनरल या फिर इनऑर्गेनिक एसिड जैसे H2SO4 या फिर HCl। Organic acid की अगर मैं बात करूं तो कार्बोलिक एसिड, एसिटिक एसिड या फिर ऑक्सैलिक एसिड, ये सब इसके एग्जाम्पल हैं। एल्कलीज की अगर मैं बात करूं तो सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये जो है स्ट्रॉन्ग एल्कलीज का एक एग्जाम्पल है। मैं आगे आपको बताऊंगा कि स्ट्रॉन्ग एल्कलीज और स्ट्रॉन्ग एसिड के अंदर भी कौन ज़्यादा खतरनाक है। तो हालांकि मैं अभी बता देता हूँ स्ट्रॉन्ग एल्कलीज जो है ज़्यादा खतरनाक होता है बॉडीज़ के लिए, तो वो मैं आगे आपको समझा दूंगा। अभी क्लासिफिकेशन के ऊपर ही फोकस करते हैं। मेटल की अगर बात करूँ तो मरकरी क्लोराइड और फेरिक क्लोराइड जो है कोरोसिव मेटल पॉइजनिंग के अंदर आता है। इरिटेंट की अगर मैं बात करूं तो इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक, मैकेनिकल, तो ये सारे इरिटेंट पॉइजनिंग के अंदर आते हैं। तो चलिए एक एक करके जानते हैं। इनऑर्गेनिक पॉइजनिंग की अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर आते हैं नॉन मेटलिक और मेटलिक। नॉन मेटलिक होते हैं सल्फ्यूरस, जिसको हम कॉमन भाषा में कहते हैं white phosphorus, yellow phosphorus, red phosphorus, ये सब मैं आपको आगे बताऊंगा। तो फॉस्फोरस, आयोडीन। मेटल की अगर मैं बात करूं तो आर्सेनिक, लेड। ऐसे ही अगर ऑर्गेनिक इरिटेंट की अगर मैं बात करूं तो इसके दो कैटेगरी आती है, एनिमल और प्लांट। एनिमल के अंदर जैसे स्नेक, इसके अंदर हम पढ़ेंगे कोबरा बाइट जो है रेटल स्नेक, जो तीन कैटेगरी होती है इसके अंदर भी, हीमोटॉक्सिक, न्यूरोटॉक्सिक, तो ऐसे करके हम इसके अंदर पढ़ेंगे। स्कॉर्पियन पॉइजनिंग। प्लांट की अगर मैं बात करूं, प्लांट या फिर वेजिटेबल के अंदर बात करूं तो कैस्टर या फिर कैलोट्रॉपिस, ये सब इसके एग्जाम्पल हैं। मैकेनिकल की बात करूं तो chopped hair, metal piece. Systemic की बात करूं मैं तो इसके अंदर भी काफी सारी कैटेगरी है। जैसे पहली है सेरेब्रल पॉइजन, इसके अंदर आता है somniferous, inebriant, stimulant, deliriant, depressant, psychotropic, तो ये सारी सेरेब्रल पॉइजनिंग के अंदर आता है। स्पाइनल पॉइजनिंग के अंदर स्ट्रिक्निन, जैसे आप जानते होंगे कि अपोस्टोटोनस पोजिशन के अंदर पूरी बॉडी हो जाती है। पेरिफेरल नर्व पॉइजनिंग के अंदर क्यूरर। कार्डियक पॉइजनिंग या फिर कार्डियोटॉक्सिक जो पॉइजन्स होते हैं वो है एकोनाइट। एस्फिक्शियंट के अंदर आता है कार्बन मोनोऑक्साइड।
नेफ्रोटॉक्सिक के अंदर आता है मरकरी, हेपेटोटॉक्सिक के अंदर आता है फॉस्फोरस। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें मैं आपको आगे बताऊंगा, डिटेल में पढ़ाऊंगा, एक एक पॉइजन मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा। मिसलेनियस के अंदर आता है फूड पॉइजनिंग। तो ये एक कैटेगरी है based on nature of the poison, nature of the poison के बेस पे ये एक कैटेगरी है। नेक्स्ट कैटेगरी पे आते हैं based on manner of the use, कि कैसे यूज किया जाता है पॉइजन्स का। तो वो है homicidal poison, suicidal poison, accidental poison, abortifacient poison, stupefy poison, cattle poison, arrow poison, use to fabricate injury और malingering, use to cause injury, use for torture. तो ये सारे हम यूज कर सकते हैं पॉइजन्स का, यहाँ यहाँ यूज होता है। सोर्स की अगर मैं बात करूँ, अगर सोर्स के बेस पे अगर डिवाइड करते हैं तो डोमेस्टिक और household poisons, agriculture poisons, environmental poison, industrial poisons, food and drink poison और ड्रग एंड मेडिसिन। तो ऐसे दोस्तों हमने जाना कि हम जो पॉइजन्स हैं क्लासिफिकेशन, हम उसको कैसे कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं। एक है based on nature of the poison, उसके बेस पे, एक है मैनर ऑफ यूज, एक है सोर्स ऑफ पॉइजन। तो इन सब के केस से हम क्लासिफाई करते हैं। अगर मैं डायग्नोसिस की बात करूं तो हम कैसे कैसे डायग्नोसिस कर सकते हैं। A patient with consumption of poison may present as fulminant poison, acute poison, sub acute poison या फिर क्रॉनिक पॉइजनिंग। तो हम ऐसे करके हम कैसे कंज्यूम किया गया है तो उसके बेस पे भी हम डायग्नोज करते हैं। तो अगर मान लीजिए पर्सन जिंदा है, किसने जहर ले लिया है और वो जिंदा है, तो क्या अप्रोच होना चाहिए? सबसे पहले हम हिस्ट्री लेंगे, फिर सिम्टम्स देखेंगे, फिर साइंस देखेंगे और फिर उसके बाद हम लेबोरेटरी एग्जामिनेशन के लिए सैंपल भेजेंगे। ये मैं आगे आपको बताऊंगा कि लेबोरेटरी सैंपल के लिए हम क्या क्या लेते हैं। जैसे हम यूरिन ले सकते हैं, बाइल कंटेंट ले सकते हैं, स्टमक वॉश का कंटेंट ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें मैं आगे आपको पढ़ाऊंगा। तो अभी के लिए डायग्नोसिस इन लिविंग के अंदर क्या क्या अप्रोच होनी चाहिए हमारी, हिस्ट्री लेंगे, सिम्टम्स देखेंगे, साइंस देखेंगे और फिर लेबोरेटरी एग्जामिनेशन हम उसका करेंगे। तो चलिए एक एक करके जानते हैं इसके बारे में। तो हिस्ट्री एंड सिम्टम्स की अगर मैं बात करूं तो sudden onset of vomiting, diarrhoea, pain in abdomen, तो ये एक सिम्टम है। Onset of symptom to many person who have taken food together, जैसे कि अगर मान लीजिए कोई पार्टी फंक्शन में जाता है और पार्टी उस पार्टी फंक्शन में जो खाना होता है वो अच्छी क्वालिटी का नहीं होता है, तो ऐसे में काफ़ी सारे लोगों को जो है सिम्टम्स आने लग जाएंगे। History of consumption of poison और सस्पिशियस मटेरियल, ये हम पूछेंगे। परसिस्टेंट वॉमिटिंग एंड या फिर और डायरिया विद और without dehydration, pain in abdomen, altered sensorium या फिर ड्राउजीनेस, अनकॉन्शियसनेस या फिर coma, Breathlessness, constriction in chest, choking sensation, convulsions, palpitation, arrhythmias, chest pain, hypothermia, paralysis. तो ये सारे हिस्ट्री से हमें पता चल जाएगा या फिर ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल जाएंगी। तो चलिए दोस्तों क्लिनिकल एग्जामिनेशन की बात करते हैं। क्लिनिकल एग्जामिनेशन काफ़ी बड़ा टॉपिक है। इसके अंदर मैं एक एक पॉइजन किस किस ऑर्गन पे क्या क्या इफेक्ट दिखा सकता है या क्या क्या पॉइजन क्या क्या चीज़ें कर सकता है वो मैं बताऊंगा। तो काफ़ी बड़ी वीडियो है ये, मैं इसको 2-3 पार्ट में मैं पूरा इसको कवर करूंगा मैं, तो पेशेंस रखिएगा। लेकिन ट्रस्ट मानिए, यकीन करिए, जो है अगर कोई सेकेंड ईयर का है या कोई डिटेल में जाना चाहता है तो उसके लिए नॉलेज काफ़ी बेस्ट रहेगी। तो जनरल एग्जामिनेशन की अगर मैं बात करूं, क्लिनिकल एग्जामिनेशन के अंदर भी मैं काफ़ी सारे सब टॉपिक लेके आऊँगा, जैसे जनरल एग्जामिनेशन, जैसे CNS examination, CVS examination, respiratory examination. तो ये सारे टॉपिक मैं काफ़ी डिटेल में लेके मैं चल रहा हूँ। तो सबसे पहले जनरल एग्जामिनेशन, इसके अंदर टेस्ट ऑफ पॉइजन, कौन सा पॉइजन क्या क्या टेस्ट करता है। बिटर टेस्ट आता है धतूरा स्ट्रिक्निन का, एसिड के अंदर बर्निंग टेस्ट आता है, कैलेट्रोपिस के अंदर एक्राइड एकोनाइट स्वीट टेस्ट होता है, ऑक्सैलिक एसिड जो है सोर टेस्ट होता है, कॉपर या फिर आयोडीन जो है मेटलिक टेस्ट का होता है, कार्बोलिक एसिड जो है स्वीट बर्निंग टेस्ट देता है और एल्कली जो है कास्टिक टेस्ट देता है। पॉइजन्स प्रोड्यूसिंग हाइपोथर्मिया, वो कौन कौन से पॉइजन्स हैं जो हाइपोथर्मिया यानी कि टेम्परेचर कम कर देंगे इंसान के अंदर। जैसे कि आप किसी ठंडे एरिया में जाते हैं तो बॉडी जो है, अगर आप किसी ठंडे एरिया में जाते हैं या बॉडी ठंडी हो जाती है तो उसको हाइपोथर्मिया कंडीशन कहलाती है। तो इस क्या क्या पॉइजन जो हैं हाइपोथर्मिया करते हैं वो है ओपिएट्स, अल्कोहल, कार्बन मोनोऑक्साइड और बार्बिट्यूरेट्स। ये सारे जो पॉइजन्स हैं इनके कंजम्पशन के बाद जो है हाइपोथर्मिया होने लग जाता है। कौन कौन से पॉइजन्स हैं जो हाइपरथर्मिया कॉज करते हैं, जैसे स्ट्रिक्निन, कोकेन, धतूरा, अक्यूरे। तो ये सारे पॉइजन्स जो हैं हाइपरथर्मिया कॉज करते हैं बॉडी के अंदर। चलिए नेक्स्ट आते हैं पॉइजन्स हैविंग टिपिकल ओडोर। काफी इंपॉर्टेंट टेबल है दोस्तों। तो कौन कौन से पॉइजन्स क्या क्या जो है स्मेल कॉज करते हैं। साइनाइड जो है बिटर आमल की तरह साइनाइड का स्मेल होता है। फॉस्फोरस जो है गार्लिकी स्मेल होता है। गार्लिकी स्मेल जो है ये 3-4 पॉइजन्स शो करते हैं, जैसे फॉस्फोरस, आर्सेनिक, सेलेनियम, थैलियम और एल्यूमिनियम फॉस्फेट। तो ये सारे जो है गार्लिक की स्मेल कॉज करते हैं। इसके अंदर मेन है फॉस्फोरस और आर्सेनिक। इसके लिए एक निमोनिक है GAP gap, तो गैप से आप याद रख सकते हैं। तो फॉस्फोरस आर्सेनिक काफी कॉमन एग्जाम्स के अंदर पूछा जाता है। फिनॉल के अंदर फिनोलिक स्मेल आता है, ऑर्गेनोफॉस्फोरस के अंदर केरोसिन लाइक स्मेल आता है, कोनियम पॉइजन के अंदर मौजी स्मेल आता है, गांजा के अंदर बर्न रोप स्मेल आता है, हाइड्रोजन सल्फाइड के अंदर रॉटन एग लाइक स्मेल आता है, जिंक फॉस्फाइड के अंदर फिशी स्मेल आता है, कार्बन मोनोऑक्साइड के अंदर कोल गैस की तरह, नाइट्रोबेंजीन के अंदर शू पॉलिश की तरह स्मेल आता है, क्लोरोफॉर्म के अंदर एसीटोन की तरह स्मेल आता है, कैम्फर के अंदर मॉथ बॉल, एसिटिक एसिड यानी विनेगर की तरह स्मेल उसके अंदर आएगा। तो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट टेबल है, इसको आप एक जगह अपने नोट्स के अंदर लिख लीजिएगा। इसके अंदर सारे स्मेल्स आपके सामने मैंने जो है रखे हैं। नेक्स्ट आते हैं पॉइजन्स प्रोड्यूसिंग ऑक्यूलर चेंजेस। दोस्तों काफ़ी ये बड़ी टेबल है, जब मैं बनाया था ये शायद 3-4 स्लाइड के अंदर आया था ये पूरी टेबल। हालांकि आप जो है ऑप्थेल सब्जेक्ट के अंदर भी आप पढ़ेंगे, मैं यहाँ पे शॉर्ट में बता देता हूँ। मियोसिस किस किस पॉइजन्स के अंदर देखने को मिलेगा? ओपियम, मॉर्फिन, ऑर्गेनोफॉस्फोरस और बार्बिट्यूरेट्स। तो इन सब के अंदर हमें मियोसिस देखने को मिलेगा। मिड्रियासिस यानी प्यूपिल का डायलेट होना, अल्कोहल, धतूरा, कार्बन मोनोऑक्साइड और कोकेन, इन सब के अंदर जो है मिड्रियासिस कंडीशन देखने को मिलती है। निस्टैग्मस, अल्कोहल, थैली और थैलियम, इन दो कंडीशन के अंदर निस्टैग्मस देखने को मिलता है। स्ट्रेबिस्मस किस केस में देखने को मिलता है? बोटुलिनम टॉक्सिन, थैलियम के अंदर देखने को मिलता है। हिप्पस हमें एकोनाइट के अंदर देखने को मिलता है। डिप्लोपिया यानी डबल विजन हमें देखने को मिलता है ओपियम, कैनाबिस और अल्कोहल। फोटोफोबिया किस केस में देखने को मिलता है? मरकरी और क्विनिन, इन दो पॉइजनिंग के अंदर हमें फोटोफोबिया देखने को मिलता है। ब्लर विजन जो होता है वो हमें अल्कोहल, धतूरा, एकोनाइट और निकोटीन, इन पॉइजनिंग के अंदर हमें ब्लर विजन देखने को मिलता है। लैक्रिमेशन की अगर मैं बात करूं, आंखों से ज़्यादा पानी आना, तो अमोनियम के अंदर देखने को मिलता है, चिली पाउडर देखने के अंदर देखने को मिलता है और इरिटेंट गैस के अंदर देखने को मिलता है।
ऑप्थेल्मोप्लीजिया की अगर मैं बात करूं तो थैलियम के अंदर देखने को मिलता है। ऑल्टर्ड कलर परसेप्शन, कि हमें किस पॉइजन के केस के अंदर हमें अलग अलग कलर का परसेप्शन हमें देखने को मिलेगा, वो है कार्बन मोनोऑक्साइड, कैनाबिस, LSD और डिजिटलिस। तो इन सब पॉइजनिंग्स के अंदर हमें अल्टर कलर परसेप्शन का हमें देखने को मिलेगा। कॉर्नियल डिपॉजिट हमें एमोडाइक्विन के अंदर देखने को मिलेगा। जेंथोप्सिया हमें एकोनाइट के अंदर देखने को मिलेगा। टोसिस हमें देखने को मिलेगा थेलियम, जेल्सीनियम, बेटुलिनियम टॉक्सिन, इन सब के अंदर हमें टोसिस भी देखने को मिलेगा। ऑप्टिक न्यूराइटिस या फिर रेट्रोबल्बर न्यूराइटिस हमें किस किस केस के अंदर देखने को मिलेगा? मिथेनॉल, क्विनिन और थेलियम, इसके अंदर हमें ये कंडीशन देखने को मिलेगी, ऑप्टिक न्यूराइटिस वाली कंडीशन देखने को मिलेगी। कंजक्टिवाइटिस हमें किस केस के अंदर देखने को मिलेगी? कॉपर डस्ट, एसिड फ्यूम और मारिजुआना, इन सब के अंदर हमें कंजक्टिवाइटिस कंडीशन देखने को मिलेगा। Deposition in lens हमें मरकरी के अंदर देखने को मिलेगा। इक्टेरस या फिर जॉन्डिस, जॉन्डिस हमें किस कंडीशन में देखने को मिलेगा? Phosphorus, arsenic, bismuth, carbon tetrachloride और कॉपर, इसके अंदर हमें जॉन्डिस देखने को मिलेगा। कॉर्नियल इडिमा की अगर मैं बात करूं तो क्लोरोक्विन, एटेन पॉइजन और मेटल या फिर एसिड फ्यूम्स के अंदर हमें कॉर्नियल इडिमा देखने को मिलेगा। पिटिंग ऑफ ऑप्टिक डिस्क हमें लेड पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगी। रेटिनोपैथी जो है क्लोरोक्विन, फेनोथाइजाइड के अंदर हमें देखने को मिलेगा रेटिनोपैथी। फिक्सेशन ऑफ प्यूपिल, यानी कि प्यूपिल एकदम फिक्स हो गई है, अगर आप लाइट मारते हैं तो प्यूपिल का डायलिटेशन या फिर कॉन्ट्रैक्शन हमें देखने को नहीं मिलेगा। तो फिक्सेशन ऑफ प्यूपिल हमें किस केस में देखने को मिलेगा? एनेस्थेटिक एजेंट, रिजर्पाइन और रफोल्वा एल्कलॉइड, इन सब के केस के अंदर हमें फिक्सेशन ऑफ प्यूपिल देखने को मिलेगा। तो ऑक्यूलर चेंजेस के अंदर और भी एक और टेबल है। तो जैसे मैंने आपको कहा था कि मैं एकदम डिटेल में एकदम पढ़ाऊंगा, ताकि सेकेंड ईयर से लेके अगर कोई स्टूडेंट अगर एकदम डिटेल में पढ़ना चाहता है, नॉलेज गेन करना चाहता है, तो उन सबको ये बेनिफिट मिले, इसलिए मैंने एकदम डिटेल में मैं जो है एक एक टॉपिक लेके चल रहा हूँ। कंप्लीट और पार्शियल ब्लाइंडनेस हमें किस केस के अंदर देखने को मिलेगी? Methyl alcohol, arsenic, chloroquine, ergot, lead और मरकरी, टोबैको, इन सब के अंदर हमें कंप्लीट या फिर पार्शियल ब्लाइंडनेस हमें देखने को मिल सकती है। कॉर्नियल स्टिपलिंग हमें किस केस के अंदर देखने को मिलेगी? हमें क्लोरोक्वीन के अंदर हमें कॉर्नियल स्टिपलिंग देखने को मिलेगी।
रेटिनल स्टिपलिंग हमें किस केस के अंदर देखने को मिलेगी? लेड, क्लोरोक्विन, फिनोथाइजाइड और ट्रैंक्विलाइजर्स, इन सब के अंदर भी हमें रेटिनल स्टिपलिंग देखने को मिलेगी। पेपिलिडीमा हमें किस केस के अंदर देखने को मिलेगा? लेड, विटामिन ए टॉक्सिसिटी, इन दो पॉइजनिंग के अंदर हमें पेपिलिडीमा भी देखने को मिलेगा। रेटिनल हेमरेज हमें किस केस के अंदर देखने को मिलेगा? कार्बन मोनोऑक्साइड और लेड, इन दो के अंदर हमें रेटिनल हेमरेज देखने को मिलेगा। दोस्तों अब नेक्स्ट आते हैं पॉइजन्स प्रोड्यूसिंग ओरल चेंजेस, यानी कि कौन से पॉइजन्स के अंदर मुंह के अंदर, माउथ के अंदर क्या क्या चेंजेस देखने को मिलेगा। सलाइवेशन किस किस पॉइजनिंग्स के अंदर देखने को मिलेगा? Organophosphate, mineral acid, alcohol, aconite, croton seeds, chilli seeds, tobacco, copper, scorpion, इन सब के अंदर हमें एक्सेसिव सलाइवेशन देखने को मिलेगा। ड्राइनेस ऑफ माउथ यानी कि कम सलाइवा किसके अंदर देखने को मिलेगा? Datura, ephedrine, scopolamine, antihistaminic, anti depressant, इन सब के अंदर हमें ड्राइनेस ऑफ माउथ देखने को मिलेगा। जीरोस्टोमिया किस केस के अंदर देखने को मिलेगा? नारकोटिक्स, ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट, इन सब के अंदर हमें, इन दोनों के अंदर हमें जीरोस्टोमिया देखने को मिलेगा। जिंजाइवल हाइपरप्लेशिया किसके अंदर देखने को मिलेगा? फेनिटोइन, सोडियम वल्प्रोएट, इन दो पॉइजन्स के अंदर हमें जिंजिवल हाइपरप्लेशिया देखने को मिलेगा। स्टोमेटाइटिस किस केस के अंदर देखने को मिलेगा? साइनाइड, कैलाट्रोपिस, आयोडीन, इन सब के अंदर हमें स्टोमेटाइटिस देखने को मिलेगा। पैरोटाइटिस किस केस के अंदर देखने को मिलेगा? आयोडीन पॉइजनिंग के अंदर हमें पैरोटाइटिस देखने को मिलेगा। ग्लोसाइटिस किस केस में देखने को मिलेगा? साइनाइड पॉइजनिंग के अंदर हमें ग्लोसाइटिस देखने को मिलेगा। डिस्कलरेशन ऑफ टीथ की अगर मैं बात करूं तो फ्लोराइड और टेट्रासाइक्लिन, इन सब के अंदर हमें डिस्कलरेशन ऑफ टीथ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में यहीं पे एंड करता हूं। ये मैं 2-3 वीडियो के अंदर मैं पूरी टेबल में कवर कर दूंगा, पूरे एग्जामिनेशन में कवर कर दूंगा मैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगली वीडियो में मैं कवर करूंगा CNS examination, respiratory examination और CVS examination. तो ये तीन जो बड़े बड़े एग्जामिनेशन है मैं उसका कवर कराऊंगा अगली वीडियो में। तो अभी के लिए ask yourself if what you are doing today is getting you closer to where you want to be tomorrow. यानी कि आप जो अभी कर रहे हैं, आप अपने आप से पूछे क्या वो आपको ड्रीम तक पहुंचाने में मदद करेगा। यानी कि अगर आप अपना टाइम वेस्ट करते हैं, मान लीजिए आपने 1 घंटा 2 घंटा पढ़ाई की और उसके बाद आप 5-6 घंटा रेस्ट ले रहे हैं, तो ऐसे में जो आप इतना लंबा रेस्ट ले रहे हैं, आप अपने आप से पूछे कि क्या ये रेस्ट मेरे को मेरा जो गोल है, neet pg का जो गोल है, क्या वो मेरे को उसके पास लेके आएगा, हाँ या ना? अगर आपको लगता है कि इतना लंबा लंबा रेस्ट लेना आपके लिए सही है, then go ahead. लेकिन आपको लगता है कि इतने लंबे रेस्ट लेने या फिर अपना टाइम वेस्ट करना या पढ़ाई में कम ध्यान देना, अगर आपको लगता है कि ये सारी चीज़ें आप गलत कर रहे हैं तो इसको तुरंत अवॉइड करिए। ऐसे काम करिए जो आपको आपकी ड्रीम तक पहुंचाने में आपको मदद करे। तो इसलिए दोस्तों हमेशा ये बात हमेशा अपने माइंड में रखिएगा। तो एंड करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा अनअकैडमी का जो let's crack NEET PG channel है उसको सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। अगर आप बेल आइकन को प्रेस करते हैं तो हमारी जो नई नई वीडियोस हैं उसका नोटिफिकेशन आपको आता रहेगा, इससे आपकी कोई भी वीडियो मिस नहीं होगी। हम वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों। अगर आप लाइक करते हैं तो हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है कि और भी ज़्यादा वीडियोज़ मैं बनाऊँ, जो है अच्छे से अच्छा कंटेंट उसके अंदर रखूं, क्योंकि ये जो है रिकॉर्डेड क्लासेस होती हैं, लाइव क्लासेस नहीं हैं ये। तो इससे अगर मान लीजिए आपका कोई डाउट है तो आपकी जो स्लाइड्स आपके सामने मैं रखता हूं उससे आपका कोई भी डाउट आपका ना रहे। अगर बाई चांस अगर आपका रहता भी है तो मैं लाइव क्लासेस लेता हूं अनअकैडमी प्लेटफॉर्म के अंदर, तो आप उसके अंदर लाइव क्लासेस के अंदर आप मेरे से सवाल पूछ सकते हैं। कोई भी डाउट है तो आप मेरे से क्लियर कर सकते हैं। मेरा जो कोड है दोस्तों वो है LIVEDRAM। अगर आप ये कोड यूज़ करते हैं तो आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर मैं बात करूं 24 मंथ्स के सब्सक्रिप्शन की तो उसके चार्जेस होते हैं 30,000 रुपीज़, लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे LIVEDRAM तो आपको 30,000 नहीं देना है, आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा और ये आपको पड़ेगा 27,000 रुपीज़ का सिर्फ। ऐसे ही अगर मैं 12 मंथ्स की बात करूँ, मैं 12 मंथ सब्सक्रिप्शन चार्जेस की बात करूँ तो ये पड़ता है 22,500 का, अगर मेरा कोड यूज़ करते हैं LIVEDRAM तो दोस्तों 12 मंथ्स और 24 मंथ्स के बीच में ज़्यादा फर्क नहीं है। अगर आप इसको देखें तो 12 मंथ्स पर 1 मंथ के सब्सक्रिप्शन चार्जेस में ही आपको 24 मंथ का आपको पैक मिल रहा है। तो दोस्तों एक बारी सब्सक्रिप्शन लेके जरूर देखिए। अगर आपका कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरीज हैं, तो आप मेरे से लाइव जो क्लासेस में लेता हूं उन लाइव क्लासेस के अंदर आप मेरे से क्वेरीज पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो के अंदर मैं जो है CNS examination, CVS examination और रेस्पिरेटरी एग्जामिनेशन का टॉपिक मैं लेके आऊँगा। उसके अंदर डिटेल मैं आपको बताऊंगा। जैसे अभी मैंने आपको डिटेल में आपको बताया ऑक्यूलर एग्जामिनेशन के अंदर मैंने एक एक पॉइजन्स क्या क्या कर सकता है आइज के ऊपर, ऑप्थेल के अंदर क्या क्या इफेक्ट आ सकता है, मैंने वो चीज़ें बताई। ओरल के बारे में बताया कि ओरल के अंदर क्या क्या चेंजेस ला सकता है। तो ऐसे करके मैं डिटेल में एकदम पढ़ा रहा हूँ ताकि ये सेकेंड ईयर से लेके जो दोस्तों एकदम डिटेल में नॉलेज चाहते हैं उन सबको बेनिफिट मिल सके।
तो दोस्तों आज की वीडियो में यहीं पे एंड करता हूं, तब तक के लिए thank you.